Ukraine ने भारत के खिलाफ एक ऐसा एक्शन लिया है जिसे यूक्रेन को G20 में शामिल नहीं करने और रूस की निंदा न करने के बदले के रूप में देखा जा रहा है। नवभारत टाइम्स की एक खबर के मुताबिक यूक्रेन ने रूस की मदद करने के आरोप में भारत की सबसे बड़ी हीरा कंपनियों में से एक को प्रतिबंधित कर दिया है। यूक्रेनी भ्रष्टाचार निवारण एजेंसी ने कहा है कि उसने दुनिया की सबसे बड़ी हीरा विनिर्माण और निर्यात कंपनियों में से एक श्री रामकृष्ण एक्सपोर्ट्स को युद्ध के अंतर्राष्ट्रीय प्रायोजकों की सूची में शामिल किया है। यूक्रेन का मानना है कि भारत की यह कंपनी युद्ध के बीच रूस की आर्थिक मदद कर रही है। इसे यूक्रेन की भारत के खिलाफ खींच भी बताया जा रहा है। यूक्रेन चाहता था कि भारत G20 शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने के लिए उसे बुलाए और अपने मंच से रूस के खिलाफ जहर उगलने की अनुमति दे। भारत ने यूक्रेन के इस अनुरोध को ठुकरा दिया और G20 के साझा घोषणा पत्र से भी रूस को बतौर आक्रमणकारी शामिल नहीं किया। इस पर यूक्रेन ने उस वक्त कड़ी प्रतिक्रिया भी दी थी। ऐसे में माना जा रहा है कि यूक्रेन का यह एक्शन भारत के खिलाफ उसी खींच का परिणाम है। रिपोर्ट के अनुसार यूक्रेन की राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निवारण एजेंसी एनएपीसी ने इस साल रूस के साथ कथित वाणिज्यिक लेन देन के लिए एक प्रमुख भारतीय हीरा निर्यातक को युद्ध का अंतर्राष्ट्रीय प्रायोजक बताया है। एनएपीसी ने एक बयान में कहा है कि उसने दुनिया की सबसे बड़ी हीरा विनिर्माण और निर्यात कंपनियों में से एक श्री रामकृष्ण एक्सपोर्ट्स को युद्ध के अंतर्राष्ट्रीय प्रायोजकों की सूची में शामिल किया है। यूक्रेन ने दावा किया कि इस कंपनी ने 2021 में खरीदी गई मात्रा की तुलना में 2023 में रूस से हीरे की खरीद लगभग तीन गुना कर दी है। यूक्रेनी एजेंसी ने दावा किया कि श्री रामकृष्ण एक्सपोर्ट्स ने 2023 की पहली छमाही में 132 मिलियन डॉलर मूल्य के रूसी हीरे खरीदे, जबकि पूरे 2021 में उसने रूस में उनसठ मिलियन डॉलर मूल्य के हीरे खरीदे। इस स्तर पर ये स्पष्ट नहीं है कि यूक्रेनी एजेंसी का वर्गीकरण भारतीय कंपनी को कैसे प्रभावित करेगा। श्री रामकृष्ण एक्सपोर्ट्स की वेबसाइट पर उपलब्ध जानकारी के अनुसार एसआरके एक्सपोर्ट्स वैश्विक स्तर पर सबसे बड़ी हीरा प्रसंस्करण फर्मों में से एक है, जो De Beers, Arctic Canadian Diamond Company और रियो टिंटो जैसे पश्चिमी वैश्विक दिग्गजों से कच्चे हीरे की सोर्सिंग करती है। विश्व के लगभग पचानवे प्रतिशत हीरे भारत में बनते हैं। यूक्रेन की राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निवारण एजेंसी के मुताबिक श्री रामकृष्ण एक्सपोर्ट्स का सालाना राजस्व एक दशमलव तीन अरब डॉलर से ज़्यादा है। ये भारतीय कंपनी कच्चे हीरे प्राप्त करने के बाद कटिंग, पॉलिशिंग और उनके क्लास को निर्धारित कर फिर उनका निर्यात करती है। हालांकि यह कंपनी रूसी कंपनी अलरोसा से कुछ कच्चे हीरों का आयात करती है, जो मात्रा के हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी हीरा उत्पादक कंपनी है।